World war to start होने के कुछ सालों पहले तक यूरोप में बहुत टेंशन थी। उसका रीजन ये था कि जर्मनी जो फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में हारा था वो वापस बहुत ताकतवर हो चुके थे और हिटलर के नेतृत्व में अब जर्मनी लगातार अपनी बाउंड्रीज को एक्सपैंड करने की बात कर रहा था। उन्होंने पहले राइनलैंड को मिलिटराइज कर लिया, उसके बाद उन्होंने कहा कि जो ऑस्ट्रिया का रीजन है वो भी अब उनके, उनको एनेक्स करना था, अपने साथ जोड़ना था। तो ये सारी चीजों को लेके जो यूरोपियन लीडर्स थे जो एक्चुअली फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में जीते थे, फ्रेंच और ब्रिटिश लोग, वो टेंशन में आ रहे थे। वो इसलिए क्योंकि वो जानते थे कि अब जर्मनी इतना ताकतवर हो चुका है कि वो उसका मुकाबला नहीं कर सकते, तो इसीलिए वो लोग पॉलिसी अपना रहे थे अपीजमेंट की। मतलब ये जो हिटलर कह रहा है उसको करने दो, करने दो, कुछ टाइम निकलने दो, बाद में हम तैयार हो जाएंगे, उसको करने दे रहे थे। तो फाइनली हिटलर ने फिर एक ऐसी डिमांड की जिसको लेके अब ब्रिटिश लोग और फ्रेंच लोग घबरा गए कि यार ये अगर हमने इसको दे दिया ना, करने के लिए दे दिया, तो अब ये तो बहुत पावरफुल हो जाएगा। तो जस्ट वॉर शुरू होने के पहले जो एकदम टेंशन का माहौल था उसके बारे में एक पिक्चर है जो नेटफ्लिक्स पे भी है। उस पिक्चर का नाम है Munich the edge of war. इस पिक्चर को आज हम रिव्यू करेंगे। पहले मैं आपको इस पिक्चर की शॉर्ट में कहानी बताऊंगा, बिल्कुल मेन मेन चीजें, और उसके बाद हम डिस्कस करेंगे कि क्या ये पिक्चर हिस्टोरिकली एक्यूरेट है क्या, मतलब जो भी इस पिक्चर में दिखाया है वो कितना सही में हुआ था। एक बार वापस आपको याद दिला दूं कि इस पिक्चर की मैं स्टोरी बताऊंगा शॉर्ट में, तो ऑब्वियसली स्पॉयलर्स रहेंगे इसमें। तो अगर आपको पिक्चर देखनी है तो आप इस वीडियो को पिक्चर देखने के बाद भी देख सकते हैं। कहानी शुरू होती है साल 1932 से। इसमें तीन स्टूडेंट्स को दिखाया गया जो ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी से अब ग्रेजुएट हो रहे हैं। ये तीन में दो जर्मन है, एक लड़का एक लड़की और एक ब्रिटिश है, और आपस में सेलिब्रेट कर रहे हैं, बातें कर रहे हैं, दारू पी रहे हैं। और जो जर्मन लड़का है उसका नाम है पॉल वॉन हार्टमैन। वो अपने ब्रिटिश दोस्त को कहता है कि भाई अब हमने पढ़ाई कंप्लीट कर ली है, अब तू आके जर्मनी मेरे से आके मिल और देख न्यू जर्मनी को। ये वो जर्मनी नहीं है जो फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में हारा था, अब ये एक नया जर्मनी बन चुका है और इसमें एक नया लीडर जो है वो सामने आ रहा है। वो लीडर कौन था? वो लीडर कौन था? एडोल्फ हिटलर। जो ब्रिटिश दोस्त था उसका नाम था ह्यू लैगेट। इसके बाद अब कहानी छह साल का लीप लेती है, यानी अब साल आ गया है 1938, और ये दोनों बंदे, हार्टमैन अब जर्मनी में रहता है और वो सरकार के लिए काम कर रहा है फॉरेन मिनिस्ट्री में, और यहाँ पे ह्यू लैगेट जो कि ब्रिटिश बंदा था वो अब ब्रिटिश फॉरेन ऑफिस के लिए काम करता है। वो actually British prime minister Neville Chamberlain का प्राइवेट सेक्रेटरी है। ये दिखाई पड़ रहा है कि यूरोप में पूरी तरह टेंशन का माहौल है, स्पेशली ब्रिटेन में लोग तैयारी करने लगे हैं, ये गैस मास्क बिक रहे हैं, लोगों को बोला जा रहा है कि अपने शेल्टर्स बनाओ, अगर बॉम्बिंग होगी तो आपको तैयार रहना है। तो इतना माहौल खराब हो चुका है। उसका रीजन ये है कि हिटलर जर्मनी को पूरी तरह स्ट्रांग बना चुका है, पूरी तरह मिलिटराइज कर चुका है, और अब वो एक के बाद एक, एक के बाद एक टेरिटरीज वापस हथिया रहा है। जो जो चीजें उससे फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में छीन ली गई थी उनको वापस ले रहा है, और ऐसी रोके जो उन पे लगाई गई थी, जर्मनी को कहा गया था कि आपको आर्मी इस साइज से बड़ी नहीं करनी है, उसने आर्मी बड़ी कर ली। जर्मनी को कहा गया था कि आपको यू बोट्स नहीं रखनी, उसने यू बोट्स का पूरा एक लंबा सा कलेक्शन बना लिया।
ये कहा गया था जर्मनी को फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के बाद कि आपको एयरफोर्स आप अलाउड ही नहीं है। उसने इतनी बड़ी लुफ्टवाफे, इतनी बड़ी जर्मन एयरफोर्स बना ली। इन सारी चीजों को देख के यूरोपियन लीडर, स्पेशली ब्रिटिश लोग बहुत घबरा रहे थे। और जो ब्रिटिश प्राइम मिनिस्टर था वो पूरी तरह कन्विंस था कि कुछ भी हो जाए मुझे वॉर में वापस नहीं पड़ना है। फर्स्ट वर्ल्ड वॉर उसने देखा था और उसने देखा था कि कितना डिस्ट्रक्शन हुआ है, तो किसी भी कीमत पे उसको वॉर अवॉइड करना था। इसी वजह से चैम्बरलेन लगातार कोशिश कर रहा था कि वॉर ना हो ना हो, और इसीलिए जो भी हिटलर डिमांड कर रहा था यूरोप में उन सारी डिमांड्स को वो लोग हाँ हाँ बोले जा रहे थे। बट अब हिटलर ने कहा कि उसको चेकोस्लोवाकिया का सुडेटन लैंड रीजन भी चाहिए। इस बात पे अब टेंशन हुई, क्योंकि अब ब्रिटिश लोगों को लगा कि अगर हमने इसको भी ओके बोल दिया तो यार ये तो फिर अब लड़ाई कर लेगा और बहुत पावरफुल हो जाएगा। बट दूसरी तरफ चैम्बरलेन चाहता था कि लड़ाई ना हो, शायद से मान जाए, तो वो बोलता है हिटलर को कि यार देख ले मत कर, तो हिटलर इस बात को इग्नोर करता है। फिर वो चैम्बरलेन मुसोलिनी को कांटेक्ट करता है और उससे बुलवाता है कि देख तू मेरी बात सुन और हमको वापस लड़ाई नहीं करनी चाहिए। तो हिटलर क्योंकि मुसोलिनी का दोस्त था तो हिटलर बोलता है कि ठीक है चलो हम सारे जो लीडर्स हैं, British prime minister, French leader, German leader Hitler और मुसोलिनी इटली का जो लीडर था, ये चारों लोग मिलके आके Munich में एक कॉन्फ्रेंस करते हैं और उसमें हम बात करते हैं कि क्या करना चाहिए। चैम्बरलेन को ये देख के उसकी सांस में सांस आती है कि चलो बच गया, लड़ाई नहीं हुआ, और वो बहुत खुश होता है कि अब जाके Munich में हिटलर से मिलते हैं और उससे पर्सनली बात करते हैं। इसी दौरान जो पॉल वॉन हार्टमैन था, जो अब जर्मनी की फॉरेन ऑफिस में काम करता है, उसको पता चलता है कि भाई हिटलर के प्लान्स कुछ और ही हैं। वो कुछ कुछ बात बोल के Munich एग्रीमेंट में साइन करवा लेगा इन सारे लीडर्स की, बट उसका प्लान कुछ अलग ही है। उसको एक डॉक्यूमेंट मिलता है, एक पेपर, जिसमें क्लियरली लिखा था कि हिटलर के क्या प्लान्स हैं यूरोप को लेकर। वो सिर्फ चेकोस्लोवाकिया का सुडेटन लैंड नहीं, वो बाकी सारे रीजन्स को और अल्टीमेटली फ्रांस को कैप्चर करेगा, उसके बाद रशिया पे भी अटैक करेगा, सोवियत यूनियन के ऊपर। तो ये सारे प्लान्स उसने एक पेपर में लिखे हुए थे और वो पेपर अब हार्टमैन को मिल जाते हैं और उसको पता चला है कि अगर ये Munich में जो सारे लीडर्स आ रहे हैं और हिटलर से मिलकर अगर उन्होंने साइन कर दिया एग्रीमेंट पे, तो फिर पूरी तरह बवाल हो जाएगा। तो हार्टमैन का ये था कि किसी भी तरह उसको ये चैम्बरलेन के सामने पेपर रखना है, उसको दिखाना है कि भाई तू साइन मत करना एग्रीमेंट के ऊपर, क्योंकि देख ये इसके प्लान्स हैं हिटलर के, तू साइन कर देगा उसके बाद भी अपने प्लान्स को ये पूरा करने ही वाला है। तो इस वजह से फिर वो किसी तरह जुगाड़ लगा के ब्रिटिश लोगों को इन्फॉर्म करता है कि मैं, मेरे पास एक बहुत ही खुफिया, एक कॉन्फिडेंशियल पेपर है जिसको मैं तुम लोगों को दिखाना चाहता हूं, बट मैं तुमको सिर्फ तब दिखाऊंगा जब तुम ब्रिटिश प्राइम मिनिस्टर का जो पूरा ग्रुप आ रहा है उसके साथ ह्यू लेगेट को भी भेजो, सिर्फ उसको ही मैं ये पेपर दिखाऊंगा। तो ब्रिटिश लोग फिर ह्यू लेगेट को बुलाते हैं, बोलते हैं कि एक बंदा है जो जर्मनी का है और वो ऐसा ऐसा बोल रहा है कि तेरे को पेपर देखा, कौन है ये आदमी? तो बोलते हैं कि यार हार्टमैन तो मेरा दोस्त था, बट मेरी तो बहुत सालों से उससे बात नहीं हुई है। क्यों? क्योंकि उससे उसकी लड़ाई हो गई थी।
पर वो बोलता है कि ठीक है, चलो रिस्क है, बट अगर इस पेपर से हम अगर एग्रीमेंट पे साइन नहीं करते हैं और लड़ाई अगर हम पोस्टपोन कर पाते हैं तो ठीक है, मैं जाऊंगा। तो ह्यू लगेट अब जाता है चैम्बरलेन का ट्रांसलेटर बन के, और यहां से हार्टमैन भी जाता है पूरे हिटलर की पार्टी के साथ इस कॉन्फ्रेंस में। जब वो रास्ते में जा रहा था और वो ट्रेन में अपने एक दोस्त से मिलता है जो कि अब हिटलर के एसएस का एक इंपॉर्टेंट आदमी बन गया। उस आदमी का नाम था फ्रांस। फ्रांस ट्रेन में उसी कंपार्टमेंट में था जिसमें पॉल वॉन हार्टमैन था, और वो हार्टमैन को देख के बोलता है कि तू तो मेरा दोस्त है, और वो बातें करते करते हैं। बट फ्रांस को हार्टमैन के ऊपर डाउट हो जाता है कि ये बंदा कुछ ठीक नहीं लग रहा है। और अब हार्टमैन घबराता है क्योंकि हार्टमैन के पास वो पेपर्स थे अपने उसके लगेज में, जो पेपर्स उसको दिखाने थे, जो कि इतना हाईली कॉन्फिडेंशियल सीक्रेट पेपर्स थे। तो एक तरह से वो देशद्रोह कर रहा था। और साथ ही साथ हार्टमैन के पास एक बंदूक भी थी, तो हार्टमैन को डाउट होता है कि यार इसको ना मेरे पे डाउट हो जाएगा, तो जाके अपने डॉक्यूमेंट्स को और अपनी गन को लेके छुपा देता है उस ट्रेन के वॉशरूम में। अगले दिन जब वो वॉशरूम से अपना बंदूक और अपना डॉक्यूमेंट्स लेके वापस अपने कंपार्टमेंट में आता है, तब वो देखता है कि फ्रांस, वो एसएस वाला आदमी, ये हार्टमैन का ब्रीफकेस खोल के उसमें पूरा छानबीन कर रहा है। तो यहां पे पता चल जाता है हार्टमैन को कि मेरा शक सही था, इसको एक्चुअली मेरे पर डाउट हो गया और अब वो सतर्क रहेगा फ्रांस के सामने। कॉन्फ्रेंस की शुरुआत होती है और हिटलर, मुसोलिनी और फ्रेंच प्राइम मिनिस्टर डेलाडियर और ब्रिटिश प्राइम मिनिस्टर चैम्बरलेन मिलते हैं। और हिटलर कहता है कि अब मुझे इन चारों लोगों से पर्सनली प्राइवेट में बात करनी है। जब वो लोग अपने चारों लीडर्स अपने आके बात कर रहे होते हैं तो फिर यहाँ पे पॉल वॉन हार्टमैन और ह्यू लगेट अब सीक्रेटली अलग से मुलाकात करते हैं और फिर लोग आपस में बातें करते हैं कि कैसे हो भाई, क्या सिचुएशन है। फिर दिखाते हैं कि इन लोग की लड़ाई क्यों हुई थी। लड़ाई इसलिए हुई थी क्योंकि हार्टमैन ने, उसका ये मानना था कि जो हिटलर अब जर्मनी को जो बना रहा है वो जर्मनी को बहुत स्ट्रांग कर देगा और जर्मनी वापस एक सुपर पावर बन जाएगा। हार्टमैन इस बात को मान नहीं रहा था कि जो हिटलर का जो पावर को लेकर नशा है वो सिर्फ यहीं पे रुकेगा नहीं, वो बाकी कंट्रीज को भी अटैक करेगा, उनको भी अपने साथ जोड़ेगा और ज्यूज के साथ वो ये हशर करेगा उनका। इस बात का आइडिया हार्टमैन को नहीं था और इसीलिए हार्टमैन सपोर्ट करता था हिटलर को। और उस जमाने में बहुत सारे जर्मनी के ऐसे लोग थे जो हिटलर को सपोर्ट कर रहे थे, बट ह्यू लेगेट और जो हार्टमैन की गर्लफ्रेंड थी, ये दोनों हिटलर को अपोज करते थे। और वो उस समय समझा रहे थे हार्टमैन को कि भाई ये हिटलर सही आदमी नहीं है, बट वो मानता नहीं है और इसीलिए हार्टमैन और ह्यू लेगेट की दुश्मनी हो गई थी, मतलब दोस्ती खत्म हो गई थी। तो अब जब वो मिलते थे सालों बाद तो बातें याद करते हैं कि हमारी कैसी लड़ाई हो गई थी। हार्टमैन बताता है फिर ह्यू लेगेट को कि ये देख मेरे पास ये पेपर है, इसमें पूरा हिटलर का प्लान लिखा हुआ है कि कैसे इसका प्लान है पूरी तरह यूरोप के ऊपर कब्जा करना, और ये जो पूरा प्लान है ये तू दिखा अपने प्राइम मिनिस्टर को, चैम्बरलेन को, और उसको बोल कि भाई ये इसके प्लान है, तू साइन मत कर एग्रीमेंट के ऊपर। तो बहुत टेंशन होती है, बट अल्टीमेटली किसी तरह से ये ह्यू लेगेट हार्टमैन को लेके जाता है और चैम्बरलेन से सीक्रेटली प्राइवेटली मिलाता है एग्रीमेंट को साइन करने से पहले।
अब चैम्बरलेन के सामने पूरा डॉक्यूमेंट रखा हुआ है, उसमें पूरा लिखा हुआ है प्लान्स, परंतु चैम्बरलेन कहता है कि इतनी बड़ी कॉन्फ्रेंस हो रही है यहाँ पे, इतने लीडर्स आए हुए हैं, तो किसी रैंडम इंसान ने लाके पेपर में सामने दिखा दिया मिलिट्री प्लान्स हैं, वेग हैं, क्या इस चीज के ऊपर मैं ये साइन ना करूं और ब्रिटेन को लड़ाई में धकेल दूं? तो ये पेपर देख के भी चैम्बरलेन कहता है कि मैं साइन करूंगा और इस पेपर का मेरे लिए कोई भी वैल्यू नहीं है। और फिर वो ह्यू लेगेट को भी डांटता है, अरे तू जर्मन लोग से क्यों बात कर रहा है, तू इस तरह सीक्रेटली क्यों मिल रहा है? और फिर चैम्बरलेन जाके साइन कर देता है। इस एग्रीमेंट का नाम था Munich एग्रीमेंट, और इस एग्रीमेंट में उन्होंने ये साइन कर दिया था कि ठीक है, तू चेकोस्लोवाकिया का सुडेटन लैंड भी ले ले और हम लोग इंटरवीन नहीं करेंगे, यूरोपियन पावर्स यानी ब्रिटेन और फ्रेंच लोग। इस एग्रीमेंट को साइन करने के बाद चैम्बरलेन जाके हिटलर से अलग पर्सनली मिलता है और उसे एक अलग साइन करवाता है डॉक्यूमेंट, जिसमें लिखा होता है कि हम दोनों मतलब ब्रिटेन और जर्मनी आपस में लड़ाई नहीं करेंगे। और हिटलर उस पर भी साइन कर देता है कि हाँ ठीक है, और बाद में आके वो बोलता है कि अरे ये सब साइन करा रहा है मेरे से, इससे कोई फर्क ही नहीं पड़ता है, मुझे जब अटैक करना होगा तो मैं इन लोगों पर भी अटैक करूंगा। तो ये दिखाया गया कि कैसे हिटलर साइन सब कुछ किया जा रहा था, बट अल्टीमेटली उसका जो इंटेंशन था वो कुछ और ही था। अब एग्रीमेंट पे साइन हो जाता है तो चैम्बरलेन वापस लौटता है, उसके बाद ह्यू लेगेट भी वापस लौटता है, बट लौटने से पहले एक बार वापस मिलता है हार्टमैन से। हार्टमैन को बताता है कि हम रोक नहीं पाए इस, इस एग्रीमेंट को साइन होने से, बट कोई बात नहीं, हम उम्मीद करते हैं कि शायद लड़ाई ना हो। बट हार्टमैन उसको बताता है कि मैं कन्विंस्ड हूँ कि अब लड़ाई होगी और मैं हिटलर के अगेंस्ट लड़ता रहूंगा हमेशा। और वो बताता भी है ह्यू लेगेट को कि मेरा पर्सनली प्लान है कि मैं हिटलर को जाके उसका मर्डर कर दूं। और लेगेट बोलता है कि ऐसा मत करना, ये बहुत खतरे वाली चीज़ है। बट अब हार्टमैन कन्विंस था कि उसको हिटलर को मारना है। उसके बाद उसको हार्टमैन को एक मौका मिलता है, वो हिटलर से पर्सनली मिलता है और उसके हाथ में गन भी थी, बट वो हिटलर को मार नहीं पाता। और वो इस चीज के लिए अपनी कसम खा लेता है कि वो जिंदगी भर हिटलर के अगेंस्ट काम करता रहेगा, उसकी सरकार को गिरा के ही मानेगा। पिक्चर के एंड में दिखाया गया है कि इस एग्रीमेंट को साइन करने की वजह से यूरोप में ब्रिटेन और जर्मनी के बीच में लड़ाई नहीं हुई, और जब फाइनली 1939 में लड़ाई हुई तो उसके बाद 1940 में जाके ब्रिटेन को डायरेक्टली इन्वॉल्व होना पड़ा था जर्मनी के साथ, और उतने समय में इस एग्रीमेंट की वजह से इतना टाइम मिल गया ब्रिटेन को कि वो अपने आप को वापस मिलिटराइज कर पाए और जर्मनी से जो लड़ाई उनकी फ्यूचर में होने वाली थी उसके लिए वो अपने आप को तैयार कर पाए। तो ये तो पूरी इस पिक्चर की कहानी हो गई। अब हम बात करते हैं इस पिक्चर की हिस्टोरिकल एक्यूरेसी के बारे में। सबसे पहली बात, क्या ये पिक्चर किसी रियल घटना के ऊपर आधारित है? इसका आंसर है यस एंड नो। देखिए, ये पिक्चर एक, एक बुक पर आधारित है और वो बुक एक हिस्टोरिकल फिक्शन है, मतलब बहुत सारी चीजें जो इस पिक्चर में दिखाई है वो सही है। जो पूरा बैकड्रॉप है ना Munich एग्रीमेंट का, Munich कॉन्फ्रेंस का, वो बिल्कुल सही है, वो एक्चुअली हुआ था वर्ल्ड वॉर टू के पहले।
परंतु इस पिक्चर के जो कैरेक्टर्स हैं, जो ह्यू लेगेट का कैरेक्टर है और फिर पॉल वॉन हार्टमैन का कैरेक्टर है, वो बहुत फिक्शनल है। फिर भी जो हार्टमैन का कैरेक्टर है वो एक एक्चुअली एक रियल इंसान, एक जर्मन इंसान के ऊपर एक लूजली आधारित है। उस बंदे का नाम था एडम वॉन ट्रॉट और वो एक्चुअली जर्मनी में था और हिटलर के अगेंस्ट वो काम कर रहा था और वो चाहता था कि हिटलर इस तरह से पावर में आके यूरोपियन नेशंस के ऊपर कब्जा करने की कोशिश ना करे। उसने बहुत अपने पूरे पॉलिटिकल करियर में उसने वो हिटलर के पास ही था और वो लगातार उसके अंडर द टेबल जाके उसके अगेंस्ट काम कर रहा था। और फाइनली फिर जुलाई 20 में 1944 में जो जुलाई 20 प्लॉट हुआ था उसमें भी उसने हिटलर के अगेंस्ट काम किया। और ये जो पूरा 1944 का जो प्लान था हिटलर को असैसिनेट करने का, उसमें बहुत इंपॉर्टेंट योगदान था इस बंदे का। और ये जो पूरा प्लान था हिटलर को मारने का, उसके ऊपर एक अलग से पिक्चर बनी है। और इस पिक्चर में दिखाया गया है कि पॉल वॉन हार्टमैन जाके चैम्बरलेन से इस एग्रीमेंट के बिल्कुल पहले मिलता है। बुक में ऐसा कुछ भी नहीं है। जिस इंसान के ऊपर हार्टमैन का कैरेक्टर आधारित है, ये ट्रॉट्स के ऊपर, वो एक्चुअली चैम्बरलेन से मिला था, बट एग्रीमेंट के साइन होने के बहुत टाइम बाद, लड़ाई शुरू होने के बाद। और चैम्बरलेन इस एग्रीमेंट के साइन होने के बाद जब लड़ाई शुरू हुई तो उसके बाद चैम्बरलेन ने रिजाइन कर दिया था, ये कह के कि भाई उसके साथ धोखा हुआ है और उसने हिटलर को जज नहीं कर पाया। इस पिक्चर में जो हार्टमैन सीक्रेट डॉक्यूमेंट लेके आता है जिसमें पूरा हिटलर का प्लान लिखा है, क्या वो सच है? जी हाँ, हिटलर ने एक्चुअली प्लान बनाया था कि जब जर्मनी अपने में पूरी तरह स्ट्रांग हो जाएगी उसके बाद वो आसपास के कंट्रीज को अटैक करके उनके नेचुरल रिसोर्सेज को इस्तेमाल करेंगे। इस पिक्चर में यह भी दिखाया है कि इस पूरे गतिविधियों के दौरान 1938 में हिटलर के अगेंस्ट एक उसको पावर से हटाने का प्लान हो रहा था, उसका मर्डर करने का प्लान हो रहा था। यह भी सच है। 1938 में कुछ मिलिट्री जनरल्स थे जो चाहते थे कि हिटलर पावर में ना रहे और उसको इक्वेशन से हटाना था, बट ये साकार नहीं हो पाए प्लान्स। बहुत बार हिटलर को पावर से हटाने की कोशिश की गई, उसको मारने की कोशिश की गई, बट हर असैसिनेशन अटेम्प्ट फेल हुआ था। एक और बहुत इंपॉर्टेंट बात, इस पिक्चर में Neville Chamberlain British prime minister को इस तरह दिखाया गया है कि बहुत ही समझदार, सुलझा हुआ इंसान है, सेल्फलेस इंसान है, जिसको बस चाहता है कि ब्रिटेन लड़ाई में ना पड़े और हिटलर को जो चाहिए उसको लेने दो और हम अपने आप को लड़ाई से बचा के रखेंगे। रियलिटी में ऐसा कहते हैं चैम्बरलेन के बारे में कि वो एक्चुअली कन्विंस था कि अगर वो हिटलर की बात मानता रहेगा तो लड़ाई से वो बच जाएगा। ऐसा नहीं था कि उसको पता था कि लड़ाई हो जाएगी, हमको बस कुछ समय चाहिए अपने आप को तैयार करने के लिए, ऐसा नहीं था। चैम्बरलेन एक्चुअली कन्विंस था कि वो हिटलर को पटा लेगा और ये एग्रीमेंट पे साइन करके वो अपने देश को लड़ाई से बचा लेगा। उस समय विंस्टन चर्चिल चैम्बरलेन के ऑपोजिशन में था और वो लगातार कह रहा था कि हिटलर की बातें मत मानो, वो जो भी कह रहा है उस बात को फॉलो नहीं करेगा और इस एग्रीमेंट पे साइन मत करो। बट ऑब्वियसली उस समय वो प्राइम मिनिस्टर नहीं था। जब चैम्बरलेन ने देखा कि हाँ भाई वो बेवकूफ बन गया है और हिटलर ने उसकी एक भी बात नहीं मानी, तो इस बात की रिस्पॉन्सिबिलिटी लेते हुए फिर चैम्बरलेन ने रिजाइन किया था और उसके साथ जो मिनिस्टर्स थे वो भी उसके ऊपर चढ़ने लग गए थे कि तू तो भाई बेवकूफ़ बन गया, तू किसी काम का ही नहीं है, तुम्हारे देश को लीड नहीं कर सकता है। और उसके बाद फिर विंस्टन चर्चिल पावर में आया था और उसने ठान कर रखा था कि वो हिटलर को अपोज करेगा और ब्रिटेन को लेके वॉर करेगा वो हिटलर और जर्मनी के अगेंस्ट। ये मूवी जिस बुक पे आधारित है उस बुक का नाम है Munich और उस बुक को लिखा है Robert Harris ने। उस बुक का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा।